चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है वन बाई ट्वेंटी प्लस का वन बाई थर्टी प्लस का वन बाई फोर्टी टू प्लस का वन बाई फिफ्टी सिक्स प्लस में वन बाई सेवेंटी टू प्लस का वन बाई नाइन्टी प्लस का one by ten, one ten plus का वन बाई में थर्टी टू। यानी एग्जामिनर ने कहा है कि इसको सिंप्लीफाई कीजिए, इसको सम कीजिए और बताइए कि इसका रिजल्ट क्या होगा। चलिए हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में यानी इलेवन ट्वेल्थ में हमने ए पी, जी पी और एच पी के बारे में पढ़ा होगा, तो उसी को कहीं ना कहीं हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, बट वो ए पी जी पी पढ़ेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। हम इसका एक, एक छोटा सा शॉर्टकट देखेंगे कि इसे कैसे सॉल्व करना है। सिंपल सी बात है, आपको कुछ नहीं करना, आपको इसके फैक्टर तोड़ने हैं। ऐसे तोड़ने की ये फाइव इंटू में फोर हो जाए आपका, पाँच चौक बीस, यस लिखता हूँ मैं आपका चार इंटू में आपका पाँच, फिर इससे कर दीजिए आपका पाँच इंटू में छः, फिर ये छः इंटू में सात होगा आपका, ये सात इंटू में आठ होगा आपका, फिर ये आठ इंटू में नौ होगा आपका, फिर नौ इंटू में आपका दस होगा, फिर ये आपका होगा दस इंटू में आपका ग्यारह होगा, और ये ग्यारह इंटू में बारह इसका फैक्टर होगा। जब इसके फैक्टर तोड़ेंगे तो आपको यही आएंगे। जैसे ही आपने फैक्टर तोड़ लिया फिर आपको चेक करना है इनके बीच में गैप, इनके बीच में गैप, इसके बीच में गैप कितना रहा वन का, इसके बीच में कितना का वन का, इसके बीच में गैप कितना वन का, सबके बीच में वन वन का गैप आ रहा है। तो कुछ नहीं आ रहा कि अगर आपको इस तरह से कोई सीरीज मिलती है तो आप लोग आना है वन अपॉन में डिफरेंस, जो इनके बीच में डिफरेंस आया, वन अपॉन में फर्स्ट नंबर, यानी कि जो इसका नंबर ये वाला होगा इसे हम लोग बोलेंगे फर्स्ट नंबर, माइनस का वन अपॉन में लास्ट नंबर, यानी कि ये जो आपका ट्वेल्व दे रखा है इसको हम लोग बोलते हैं लास्ट नंबर। और सॉल्व कर दीजिए, आपको आपका आंसर आ जाएगा। डिफरेंस तो मेरे पास वन, तो वन अपॉन में वन हो जाएगा। फर्स्ट नंबर कितना है वन बाय में फोर, माइनस का लास्ट नंबर कितना है वन बाय में ट्वेल्व। सॉल्व कर दीजिए, एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा बारह, तो बारह बनाने के लिए तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तीन से मल्टीप्लाई करेगा तो ये दो बटे में कितना आ जाएगा बारह। तो सॉल्व करेंगे तो वन बाय में सिक्स इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए अब बात करते हैं एक और नए क्वेश्चन के बारे में।